मोदी के सपनों की रेल। नरेंद्र मोदी ने जो पिछला बजट पेश किया था अपने नेतृत्व में, उसमें बहुत बड़े बड़े वादे किए गए थे। क्या वे वादे पूरे हुए? और अब से कुछ घंटे के बाद रेल बजट आने जा रहा है। हमारे साथ बातचीत करने के लिए रेल राज्य मंत्री Manoj Sinha जी हैं, उनसे जानते हैं कि उन वादों का क्या हुआ और इस बार आम लोगों को क्या देने जा रहे हैं। Manoj Sinha जी, पहले तो India News में आपका बहुत स्वागत है।
धन्यवाद।
सर, मेरा पहला आपसे सवाल है कि bullet train, high speed train, ये बड़ी बहुत बड़ी बड़ी बातें की गई थी रेल मंत्री की तरफ से, माननीय प्रधानमंत्री जी की तरफ से, और सौ करोड़ रुपया भी अलॉट कर दिया गया था। आपकी बहुत सारी टीमें बाहर गई, रिसर्च करके आई। अभी क्या स्थिति है, क्या कहने की स्थिति में हैं आप?
बजट में सौ करोड़ रुपए का प्राविधान किया गया था।
जी
सौ करोड़ में बुलेट ट्रेन चलेगी या हाई स्पीड रेल कॉरिडोर बन जाएगा, ऐसा मैं समझता हूं कि न सरकार की ओर से कहा गया था और न जो लोग उस चीज को समझते हैं वो ऐसा मानते होंगे। मुंबई अहमदाबाद, दिल्ली चेन्नई की स्टडी चाइना कर रही है, तो आने वाले समय में सरकार निर्णय करेगी और निश्चित रूप से ये सपना नहीं है, इसको सच्चाई में बदलना है।
सर, मेरा दूसरा सवाल है कि आम आदमी ये चाहता है कि भाई वो आसानी से उसको टिकट मिल जाए, लेकिन हम ये देखते हैं सर कि जैसे ही आपने देखा कि भाई पैंसठ सीटें खाली हैं बुकिंग के लिए, जैसे ही आपने नेट देखा थोड़ी देर बाद होता है हैंग हो गया और पता चला कि वो टिकट नहीं बुक कर पा रहा है। इसको इसको लेके आपके पास क्या जवाब?
साइट के हैंग होने का सवाल है, तो उस फ्रंट पर मैं कह सकता हूं कि सरकार संभालने के बाद उस दिशा में काफी सुधार हमने किया है।
जी जी
दो हज़ार की तुलना में बहत्तर सौ पर मिनट टिकट मिलने लगे हैं, तो लगभग चार गुना वृद्धि हो गई है। रेलवे का इंफ्रास्ट्रक्चर आजादी के बाद सवा दो गुना बढ़ा, यात्रियों की संख्या लगभग दस गुना बढ़ गई है,
जी, इससे इनकार नहीं।
फ्रेट ट्रैफिक सात गुना बढ़ गया है। तो असली चुनौती यह है कि इस गैप को कैसे भरा जाए। मैं मानता हूं कि यही हमारी सरकार की प्राथमिकता है। आने वाले दिनों में रेल मंत्री जी एक ऐसा रोड मैप देश की संसद में प्रस्तुत करेंगे जिससे ये प्रतीत होगा कि नहीं, मोदी जी की सरकार देश की जनता की अपेक्षाओं के अनुरूप भारतीय रेलवे नेटवर्क भी बनाना चाहती है और भारतीय रेल भी चलाना चाहती
सर, पैसा जुटाने की बात को लेकर एफ डी आई, पी पी पी, बहुत सारी बड़ी बड़ी बातें पिछले सरकार में भी की गई। टारगेट रखा गया चौदह हजार करोड़ का, जुटे दो सौ करोड़। इस बार भी एफ डी आई की बात की जा रही है, पी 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 मॉडल की बात की जा रही है।
है। देखिए, एफ डी आई जब अलाउ किया तो इसका कतई अर्थ यह नहीं था कि छह महीने में एफ डी आई आ जाएगा, साठ हजार करोड़ आ जाएगा।
जी
जब परियोजना स्वीकृत होगी तब वो अंदाज लगेगा।
ये
देखिए, एफ डी आई जब अलाउ किया तो इसका कतई अर्थ यह नहीं था कि छह महीने में एफ डी आई आ जाएगा, साठ हजार करोड़ आ जाएगा।
जी
जब परियोजना स्वीकृत होगी तब वो अंदाज लगेगा। लेकिन एक वो कदम है उस दिशा में कि रेलवे का इंफ्रास्ट्रक्चर या हाई स्पीड रेल का सपना सही में सच्चाई में तब्दील हो जाए, वो उस एक गेट खोला गया है, तो इसको इस तरह से नहीं लेना चाहिए। पी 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 या प्राइवेट इन्वेस्टमेंट का जहां तक सवाल है, ये सच है कि जो लक्ष्य रखे गए थे उस अनुरूप में प्राइवेट इन्वेस्टमेंट नहीं हुआ।
जी मैं सदानंद गौड़ा जी ने एक वादा किया था कि भाई पूरे देश में जो है सभी जो अनमैन क्रॉसिंग है वहां पे हम आदमी रखेंगे।
रेल मंत्रालय और भूतल परिवहन मंत्रालय के बीच एक एम ओ you sign हुआ है, ये आपकी जानकारी में है, और उसमें निर्णय हुआ कि नेशनल हाईवेज पर जितने इस तरह के अनमैन लेवल क्रॉसिंग्स हैं या मैन लेवल क्रॉसिंग्स हैं, वहां आर ओ बी और आर यू बी का निर्माण हम लोग करेंगे। तो सेफ्टी के साथ कोई समझौता नहीं किया जा सकता।
महिलाओं की सुरक्षा को लेके क्या आपने पिछली बार भी बहुत सारी बातें कही थी और जो बजट आने वाला है उसमें भी लोगों की बड़ी अपेक्षाएं हैं, खासतौर पर महिलाओं को बड़ी अपेक्षाएं हैं आप लोगों से।
एक बात देखें, जो कही थी उसमें लागू हुई कि नहीं इसको देखने की जरूरत है।
हाँ, वही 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 मैं बात कर रहा
तो महिला वाहिनी कहा था, महिला वाहिनी आज एग्जिस्ट कर रही है।
हूँ। जी
मुंबई लोकल्स में महिलाओं के डब्बे में महिला कांस्टेबल एस्कॉर्ट कर रही है। लगभग ढाई हजार गाड़ियां हम एस्कॉर्ट करते हैं। हमारे कांस्टेबल्स के पास पिछले बजट में कहा था कि सबको मोबाइल फोन देंगे जो एस्कॉर्ट करते हैं, वो दे दिया है।
जी, ये सारे वादे। जी जी जी
वन एट टू करके एक टोल फ्री नंबर देश में लोगों को उपलब्ध है, उस नंबर पर फोन करने पर त्वरित कार्रवाई आर पी एफ के लोग करेंगे।
नंबर जी
कानून और व्यवस्था निश्चित रूप से राज्य सरकार का विषय है। संघीय ढांचे में हम रहते हैं तो सब कुछ आर पी एफ कर देगा ये संभव नहीं है। इसी दिशा में हमने प्रयत्न किया था। रेल मंत्री जी ने प्रदेश विभिन्न प्रदेशों के डी जी पी को बुलाया था, उसमें गृह मंत्री जी आए थे। तो हम इस प्रयत्न में भी लगे हैं कि देश की संसद में जो R P F act amendment act विचाराधीन है उसको थोड़ा और स्ट्रेंथन कराएं हम आर पी एफ को। और ये हमारे चिंता का विषय नहीं है, हमारे लिए कमिट हमारा कमिटमेंट है। मैं मानता हूं कि सरकार की नीति में है कि महिलाओं को सुरक्षा मिले।
सर, मोदी जी ने सफाई अभियान की शुरुआत की, रेलवे भी इससे हमेशा दो चार होता रहता है, प्लेटफॉर्म हो चाहे ट्रेन हो चाहे उनकी कंबल हो चाहे बेडशीट्स हो, उसको लेके भी लगातार आप लोगों ने एक टोल फ्री नंबर वंबर भी जारी किया, बहुत सारी उस पर सूचनाएं भी आती होगी, आपको फीडबैक मिलता होगा, उसको लेके नए नए तरीके से क्या, क्योंकि अभियान तो आप लोगों ने कई बार चलाया, लेकिन सर जिस तरीके से मान लीजिए जो एक्सप्रेस राजधानी है, शताब्दी है, वो तो बहुत ही बेहतर नजर आती हैं, लेकिन जैसे ही आप दूसरे दर्जे की गाड़ियों में आते हैं, पैसेंजर्स ट्रेन में आते हैं, मेल में आते हैं, तो वो क्वालिटी धीरे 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 बहुत नीचे आने लगती है।
आपने सही प्रश्न उठाया है। केवल गाड़ियों में नहीं, अगर भौगोलिक स्थिति का भी ध्यान करें तो देश के कुछ हिस्से हैं जहां आपको सफाई ज्यादा मिलेगी, कुछ हिस्से हैं जहां उतनी सफाई नहीं मिलेगी। तो साफ सफाई पर हमारा जोर है। हाउस कीपिंग का एक अलग डिपार्टमेंट बना दिया है। लिनन के भी विकल्प उपलब्ध हो गए हैं, डिस्पोजेबल लिनन आ गया है। मैकेनाइज्ड लॉन्ड्री हमने कई स्थानों पर लगाई है।
आने वाले दिनों में और संख्या में उनकी बढ़ोतरी करने वाले हैं। मैंने कहा कि जो विकेंद्रीकरण का काम हमने प्रारंभ किया, रेलवे बोर्ड से अधिकार को विकेंद्रित करके जनरल मैनेजर, डी आर एम और स्टेशन प्रबंधक तक को हमने फाइनेंशियल और एडमिनिस्ट्रेटिव पावर दिया है।
जी जी पावर दी
वो इसी प्रक्रिया का एक अंग है, ताकि उसको भी जरूरत हो अगर दो हजार पांच हजार रुपये खर्च करने की, तो फिर उसे किसी से पूछना नहीं, वहीं सफाई के लिए भी उसको वो खर्च कर सकता है।
प्रक्रिया का परमिशन ले।
तो अनेक प्रकार के उपाय कर रहे हैं। सफाई एक निरंतर चलने वाली प्रक्रिया है, लेकिन सफाई के साथ साथ गंदगी लोग न करें, ये भी आवश्यक है। बायो टॉयलेट्स जितने अब कोच बनेंगे सब में बायो टॉयलेट हैं।
देश के लोगों को क्या कहना चाहेंगे, किस तरह से वो निश्चिंत रहे सेफ्टी को लेके, खाने को लेके?
मैं देश के लोगों को ये भरोसा दे सकता हूं कि इस रेल बजट में जो रोड मैप रेल मंत्री जी देश की संसद के समक्ष रखेंगे, उससे देश के लोग भरोसा कर सकते हैं उसमें कि चार पांच वर्षों में भारतीय रेल नेटवर्क भी आधुनिक नेटवर्क होगा, टेक्नोलॉजी से युक्त नेटवर्क होगा, देश की जनता की अपेक्षाओं को पूरा करने वाला होगा और अनेक दुनिया के देशों से तुलना करने लायक भी होगा। सुरक्षित यात्रा, समय से यात्रा, ठीक से लोग पहुंच सकें, इसके इंतजाम का खाका श्री सुरेश प्रभु खींचेंगे।
तो ये थे रेल राज्य मंत्री Manoj Sinha जी, जिन्होंने बड़े दावे के साथ कहा कि हम भी अब उस स्थिति में आ गए हैं जो दूसरे देशों से कम्पीट कर सकें और हमारा जो रेल बजट होगा शायद वो उसी सपने को सपने को लेकर आएगा। आप देखते रहिए India News.